नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत examrays की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो पे मैं जनरल साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेके आया हूं जो Ncl की सभी पोस्टों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपकी प्रिपरेशन में मदद मिल सके। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? और इसका आंसर रहेगा प्रकाश वर्ष मात्रक है दूरी का। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हीरे की चमक का क्या कारण है? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? और इसका आंसर रहेगा हीरे की चमक का कारण है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक सामान्य नेत्र के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? आप बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? और इसका आंसर रहेगा एक सामान्य नेत्र के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पच्चीस सेंटीमीटर होनी चाहिए, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एनोमोमीटर क्या मापने के काम आता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नेक्स्ट ईयर पूछा गया था। और इसका आंसर क्या रहेगा? एनोमीटर का उपयोग पवन के वेग मापने के उपयोग में आता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। दोस्तों आप आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कि बैरोमीटर का उपयोग किस चीज़ के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का उपयोग विद्युत ऊर्जा का स्रोत होता है। बताइए कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? और इसका आंसर रहेगा सौर सेल। ठीक है, सौर सेल का उपयोग विद्युत ऊर्जा के रूप में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। रॉकेट की गति पर कौन सा संरक्षण सिद्धांत लागू होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत इजी है। और इसका आंसर रहेगा संवेग का संरक्षण नियम। ठीक है, संवेग संरक्षण का नियम लागू होता है रॉकेट की गति पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? और इसका आंसर क्या रहेगा? नासिक गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। और नासिक कौन से स्टेट पे है? नासिक है महाराष्ट्र पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत के कौन से राष्ट्रपति निर्विरोध जीते हैं? और इसका आंसर रहेगा नीलम संजीव रेड्डी, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सूर्य की बाहरी परत को क्या कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसका आंसर रहेगा सूर्य की बाहरी परत को किरीट या कोरोना कहते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, किरीट या कोरोना सूर्य की बाहरी परत कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
कौन सी धातु सामान्यतः द्रव अवस्था में पाई जाती है? आप सभी लोग क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना। कौन सी अधातु सामान्यतः द्रव अवस्था में पाई जाती है? इसमें बात हुई है अधातु, और तो अधातु कौन सी द्रव अवस्था में पाई जाती है? ब्रोमीन अधातु द्रव अवस्था में पाई जाती है। लेकिन यहाँ पे बोल देता है कि कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है, तो उसका आंसर रहता है पारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्न में से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है? आप सभी लोग जानते होंगे प्राथमिक रंग तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है लाल, दूसरा होता है हरा और तीसरा होता है नीला। ठीक है, लाल, हरा और नीला ये प्राथमिक रंग है। ठीक है, ये तीन प्रकार के होते हैं। तो क्वेश्चन पे बोला है निम्न में से कौन सा प्राथमिक रंग नहीं है, तो इसका आंसर क्या रहेगा? पीला जो है तो प्राथमिक रंग नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। रेटिना पर नेत्र द्वारा प्रतिबिंब होता है। बताइए रेटिना पर नेत्र द्वारा प्रतिबिंब होता है, और इसका आंसर रहेगा वास्तविक, उल्टा और छोटा। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, I repeat, retina पर नेत्र द्वारा निर्मित प्रतिबिंब वास्तविक, उल्टा और छोटा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तेल के हाइड्रोजनीकरण में प्रयुक्त उत्प्रेरक है, और इसका आंसर क्या रहेगा? तेल के हाइड्रोजनीकरण में प्रयुक्त उत्प्रेरक का नाम है निकिल। ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश है बैगनी। ठीक है, बैगनी सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश है। लेकिन इसी पे पूछ लेता है सर्वाधिक तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश है, तो उसका आंसर रहता लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विश्व खाद्य दिवस हर वर्ष मनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा सोलह अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। मैंने कई वीडियो पे बताया था इसका आंसर। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ब्राजील का मैनचेस्टर कहलाता है और इसका आंसर क्या रहेगा? ब्राजील का Manchester option number C Sao Paulo को कहते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, ब्राजील का मैनचेस्टर सो अपोलो को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। गोबर गैस में मुख्यतः कौन सी गैस होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा गोबर गैस में मुख्यतः मीथेन गैस होती है। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया था? और इसका आंसर क्या रहेगा? सर्वप्रथम मेंडलीफ ने आवर्त सारणी का निर्माण किया था। इसके बाद मोस्ले ने आधुनिक आवर्त सारणी का निर्माण किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विरंजक चूर्ण है। आप सभी लोग बताएं कि विरंजक चूर्ण क्या है और इसका आंसर रहेगा विरंजक चूर्ण एक तरह का यौगिक है।
ठीक है। और विरंजक चूर्ण का सूत्र क्या होता है? विरंजक चूर्ण का सूत्र होता है C A O C L two, ठीक है। और इसका आंसर क्या, इसे रासायनिक नाम क्या बोलेंगे? इसका रासायनिक नाम रहेगा कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है। I repeat, calcium oxychloride विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम है, ठीक है। यह एक तरह का यौगिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? और इसका आंसर रहेगा पॉजिट्रॉन इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से किसमें सबसे अधिक प्रोटीन होता है? और इसका आंसर रहेगा सोयाबीन में सबसे अधिक प्रोटीन होता है। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या बाहर निकलता है? आप सभी लोग जानते होंगे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान ऑक्सीजन गैस उत्सर्जित होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्न में से सबसे अधिक ताप है? बताइए दोस्तों इन सभी चार ऑप्शन में से किसमें सर्वाधिक ताप है? तो आप सभी लोग बताएंगे इसका आंसर सी रहेगा, ठीक है। भाप में सबसे अधिक ताप होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। केल्विन इकाई को निम्नलिखित में से क्या मापने के लिए उपयोग किया जाता है? बहुत ही ईजी क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा, हम जानते हैं कि तापमान को केल्विन में मापते हैं, तापमान की इकाई केल्विन है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विटामिन बी वन की कमी से कौन सा कौन सी बीमारी होती है? और इसका आंसर क्या रहेगा? विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों यहाँ पे रतौंधी आया है। रतौंधी किस कौन से विटामिन की कमी के कारण होता है? विटामिन ए से, और रिकेट्स होता है विटामिन डी से, ठीक है। रतौंधी होता है विटामिन ए से और रिकेट्स होता है विटामिन डी से, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जल में घुलनशील विटामिन है। बताइए दोस्तों इन सभी विटामिन में से कौन सी जल में घुलनशील होती है? और इसका आंसर रहेगा विटामिन सी जल में घुलनशील है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहता है। बताइए दोस्तों कौन सा कारण है जिसके कारण रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहती है? और इसका आंसर रहेगा इंसुलिन के कारण रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहती है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उत्तल लेंस की क्षमता होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा उत्तल लेंस की क्षमता हमेशा ऋणात्मक होती है, ठीक है। और अवतल लेंस की क्षमता धनात्मक होती है, ठीक है। I repeat, उत्तल लेंस की क्षमता होती है ऋणात्मक। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सोलर कुकर में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? और इसका आंसर रहेगा सोलर कुकर में अवतल दर्पण का यूज होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? और इसका आंसर रहेगा अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण कूटपाद द्वारा होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। I repeat, amoeba में भोजन का अंतर्ग्रहण कूटपाद द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल में कौन से ग्रह में सबसे अधिक घनत्व है? और इसका आंसर क्या रहेगा? पृथ्वी पे सर्वाधिक घनत्व है। ठीक है, सौर मंडल में एकमात्र पृथ्वी ही ऐसा ग्रह है जिसमें सर्वाधिक घनत्व है। ठीक है, और सबसे कम घनत्व कौन से ग्रह पे है? और उसका आंसर रहेगा शनि। शनि पे सबसे कम अधिक घनत्व है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इसका आंसर रहेगा एक स्वस्थ मनुष्य का मनुष्य का रक्तचाप होता है एक सौ बीस बटे अस्सी। ठीक है, एक सौ बीस बटे अस्सी एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सीसा और टिन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इसका आंसर रहेगा सीसा और टिन के मिश्र धातु को सोल्डर कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर राइट रहेगा। ठीक है, सोल्डर कहते हैं, सीसा और टिन के मिश्र धातु को सोल्डर कहते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ऑटोमोबाइल मोटर कारों में हाइड्रोलिक ब्रेकों के कारण कार्य कार्यकारण कौन सा नियम लागू होते हैं? हम जानते हैं कि हाइड्रोलिक ब्रेकों में हमेशा पास्कल का नियम लागू होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, आप सभी लोग पढ़े भी होंगे, हाइड्रोलिक ब्रेकों में हमेशा पास्कल नियम लागू होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सापेक्ष आर्द्रता को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? आप सभी लोग देख रहे होंगे यहाँ पर सापेक्ष आर्द्रता लिखा है। सापेक्ष आर्द्रता की जब भी बात आए तो वहाँ पर हमेशा हाइग्रोमीटर का यूज होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। I repeat, सापेक्ष आर्द्रता मापने के लिए हाइग्रोमीटर का यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सूर्य के सबसे निकट तारा है, बताइए सूर्य के निकट कौन सा सबसे निकट तारा है? और इसका आंसर रहेगा प्रोक्सिमा सेंचुरी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। सूर्य के सबसे निकट तारा है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अम्ल वर्षा वनस्पति को नष्ट कर देती है क्योंकि उसमें क्या होता है? बताइए आप सभी लोग। और इसका आंसर रहेगा अम्ल वर्षा में सल्फ्यूरिक अम्ल होता है जिसके कारण वह वनस्पति को नष्ट कर देती है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर रहेगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एरोसॉल का उदाहरण है और इसका आंसर क्या रहेगा? एरोसॉल का उदाहरण है धुआं। I repeat, aerosol का उदाहरण है धुआं। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त गैस है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए एथिलीन का यूज होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। एथिलीन का सूत्र क्या होता है? C H two double one C H two. ठीक है, एथिलीन का फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के कारण घटी थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पेपर पे यही क्वेश्चन आता है और इसका आंसर क्या रहेगा? Methyl isocyanide. दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कि भोपाल गैस त्रासदी कांड की घटना किस सन में हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बारूद का मिश्रण होता है। आप सभी लोग बताएं कि बारूद में क्या क्या होता है और उसका आंसर क्या रहेगा? नाइटर, सल्फर और चारकोल बारूद का मिश्रण होता है। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, फ्रियान का प्रयोग निम्नलिखित में से किस रूप में किया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा फ्रियान का उपयोग प्रशीतक के रूप में होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा हाइड्रोजन बम एडवर्ड टेलर ने विकसित किया था, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। खाने के सोडा का रासायनिक नाम क्या है? आप सभी लोग बताएं इसका आंसर क्या होगा और इसका आंसर रहेगा खाने के सोडा का रासायनिक नाम है sodium bicarbonate. Option number B इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सिरका निम्नलिखित में से किसका वाणिज्यिक नाम है? आप सभी लोग जानते होंगे सिरका पे एसिटिक अम्ल पाया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, सिरका का वाणिज्यिक नाम एसिटिक अम्ल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। लॉफिंग गैस का रासायनिक नाम है, बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है और इसका आंसर रहेगा nitrous oxide. Option number D इसका करेक्ट आंसर रहेगा। I repeat, laughing gas nitrous oxide को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। रासायनिक रूप से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर पे पूछा गया था और इसका आंसर क्या रहेगा? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, milk of magnesium magnesium hydroxide को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्यूरी किसका किसकी इकाई है? बताइए क्यूरी किसकी इकाई है? तो इसका आंसर रहेगा रेडियो एक्टिव धार्मिकता। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। ठीक है, रेडियो एक्टिव धर्मिता को की इकाई क्यूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बारूद का आविष्कार किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा बारूद का निर्माण रोजर बेकन ने किया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। I repeat, बारूद का आविष्कार किसने किया था? रोजर बेकन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा हाइड्रोजन बम अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया पर आधारित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। क्या रहेगा? अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितनी है? आप सभी लोग जानते होंगे इसका आंसर और इसका आंसर रहेगा छियालीस। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? और इसका आंसर रहेगा मानव का वैज्ञानिक नाम है होमो सेपियंस, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आत्महत्या की थैली कहा जाता है और इसका आंसर रहेगा आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। I repeat, आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को कहा जाता है। दोस्तों हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करें ताकि उनके प्रिपरेशन भी अच्छी हो सके। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त करना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं और वहां से इसकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। Thanks for watching of this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.